ऐलो गयाई्स वल्कम बैक टो मılar नू ब WindowOW कैसे एपसद आई फोप आप आप सभी हैं नहीं है क्योंकि अम तिनों कोब बहुत ज़्यादा हो रहा है क्हासी हो रही है इसलब को फूरा और चाहती में दर्द हो रहा मेरा तो कोई बात नहीं लेकिन सबसे ज़्यादा गुड्डू को हो रहा है तो दवाई भी अब आज हम सोच रहे हैं कि चाह हॉस्पिटल लेके आए क्योंकि बहुत दिन हो गया है नहीं ठीक हो रहा है जो घर पे दवाई थी ओमेने दी थी लेकिन उससे नहीं फरक पड़ र रहता है सनिवार को तो यहां पर मैं बना रही हूं सूजी का हलवा आज क्योंकि लेट हो गया तो मैं सुचा हलका फुलका नाश्ता बनाते हूं लंच फिट जल्दी से बना देंगे और यहां पर मेरा जो कैमरा था वो अच्छी से सेट नहीं हो रहा था तो वीडियो नहीं कालता शायद नहीं शुका घड़ा खर घक कर दिया और इसके बाद फिर मेरी शकल भी आ रही है और मेरी कडाई की शकल वी आ रही है यहां पर साथिसात में में ममी ने गॉशं कर रही हूं क्योंकि सुचा दाल को ब्लूब कर भीग ड़ा और घ़र ने घर की आल तो इसमें कूड़ा वगेरा आज आता है घर में खेट से जो मिट्टी पत्थर वगेरा होते हैं थोड़े छुटे-छुटे तो इसलिए इसको थोड़ा साफ करना पड़ता है और उसके बाद इसको वालने के लिए रखा मैंने आज मुझे बहुत सारे काम करने थे क्योंकि जिस दिन इस श्विपापा की छुट्टी होती ना उस दिन में सारे काम बचा के रखती हूँ कि ताकि गुड़ू ग्याने का ध्यान वो रखने थोड़ी देर और मैं अपने काम करूँ और यहाँ पे साथी साथ इस श्विपापा लगा रहे थे जाडू गुड़ू ग्यानू दोना टीवी देख रहे थे ग्यानू तो खेर टीवी नहीं देखता है वो तो आगे पीछे डोलता रहता है और यहाँ पे थोड़ा से गी कम होगिया था तो मैंने उपर से एड़ कर दिया गी सूजी में सूजी को जितना देर तक भुनेंगे जितने दीमी आश में भुनेंगे उतनी अच्छी मतलब खुश्बू आते और अच्छा बनता है हल्वा कल मैंने बनाया था यहाँ पे क्योंकि वारा लक्षमी थी तो यहाँ पे लोग मीठा बनाते हैं कर्णाटक बैंगलॉर में तो मैंने भी बनाया था कल लेकिन कल ना इसी बापा खानी पाया था क्योंकि वो ऑफिस चले गए थे मैंने लेट बनाया था वो नाश्ता करके चले गए थे तो उनको हलवा नहीं मिल पाया था तो इसलिए मैंने फिर आज दुबारा से उनके लिए हलवा मैंने का चलो हलवा ही बना देते हैं काफी लेट भी हो गया है नाश्ता में तो यहां पर हम हलवा बना रहे हैं और वो भी गुड का हलवा बना रहें गाइस तो गुड का हलवा तो बहुत ही हल्दी होता है चीनी नहीं डालती मैं मैं हमें सब गुड के साथ ही इस हलवे को बनाती हूँ गुड का पानी मैंने उधर उबालने के लिए रखा हुआ है साइड में तो गाइज यह हाउस वाइफ का टैलेंट होते है कि एक साथ तीन तीन चाजर काम कर लेती है तो मैं भी यहीं पर दो दो तीन दिन काम एक साथ कर रही हूँ तो इसी पापा ने जाड़ू लगाया और फिर हमने नाशता वगयरा किया फिर बहुत सारे काम थे दिन के छोटे मोटे सारे काम होते हैं तो बहुत सारे काम होते हैं वीडियो नहीं content पाता है और आज भूझे हो गया था जब मैं बड़तन थे ली दीन के लिए फहाँ पूरा पानी जम्हा हो गया था और पूर कि में च meta पानी पानी तो इसलिए मुझे पता ही नी चलता फिर मने इसी पापो को बलाया फिर उनने बुला हो रहा है पिर यहां पे मैंने डाल दिया गुड़ का पानी इसमें एड कर दिया और बहस्पा कि उसके बाद उपर से ड्राय फूटना मैंने अलग से डाले है क्योंकि गुड़ को पसंद यहां पर ग्यानू कर रहा है अपना नाश्ता गुड़्टू भी कर रहा है यह देखो ग्यानी तो अपने हाथ से खाएगा और पापा भी लगे भी अपने ओपिस के काम के साथ साह है यह क्या हो रहे है अपने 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 अपन कि अजcketा खतम होने के बाद आज आजें बढ़तन दोनी की बारी और सुगर नाश्ता में पताने क्यों इतने सारे मंचे तो समझी नहीं आता है जबकि नाश्ते में कम बढ़तन होने चाहिए लेकि नाश्ते में सबसे ज्यादा बड़तन होते हैं तो यहाँ पर मैं आ गए थी बड़तन दोने के लिए और मैं बड़तन धोये जारी थी धोये जारी थी और नीचे पानी जमा हो रहा था मुझे पता ही नहीं चल रहा था जब वो पूरा भर के बाहर निकलने लग गया नीचे से तब मुझे पता चले कि यार और उन पर मिट्टी वगएरा भरके अच्छे से गार्डिनिंग करूँ उन में थोड़ा सब्जियों के पौदे लगाओं छट पे चट पे यहां पर थोड़ा साइस पेस है तो मैंने सुचा क्यों ना यूज किया जाए और यहां पर बिल्डिंग में बहुत सारी लोग जो है तो मैं ले आई थी तो मैं वही सोच रही हूँ आज मैं सोचा जल्दी से खाना वाना बनाते हैं जल्दी से घर के काम निप्टाते हैं फिर चलते हैं बाहर और मिट्टी वगएरा देख के आते हैं खात वगएरा तो इसलिए भी मुझे थोड़ा जल्दी जल्दी काम निप उसके बाद ही मैं चाए भी में इसके बाद ही बिना ती पहले में ना ती आसेगए और पूजय करती हूं किuisके बाद फ्रूज्बत पर पर इशान करते हैं शांत मतव्य नहीं करते हैं कभी उसके बार ही होता है पहले मैं पूजा कर देती हूं बस पूजा की सामने तोड़ा साफ कर दो वैसे भी पूजा कर जो है ना वो छोटा सही इस्तार है खड़े हो की पूजा करने पड़ती है तो जाड़ू पुछे कर तो कोई इतना सीन रहता नहीं है कि नीचे होता है गंदा नहीं पढ़ता है सुबह सुबह फिर उसके बाद बच्चे करने ही नहीं देते हैं तो वह यह गाइस तो अभी मैं जल्दी से काम निप्टा रही हुए अपने के था कि मुझे थोड़ा सा बाहर जाने का टाइम मिले और मैं थोड़ा सामान लेके आऊं और थोड़ा सोच तो एसे के बाद में यहां पर जनी के मुह चलओ जाता है तो यहां पर ज्क्रामों पहुपी जाता है रहें प्हλ ऐसे घ्रिख करना है तो यहां फे मुझे के मुझे मूह पर बहुत जादा कीम तो यह लगा नहीं ठीक हो रहा है यहां पर हो गया जिक दोगया दिया है उसके बार अब बदो को जब कर अंहने के लिए नहीं कराए गख्यारा था और इसको जिए उन्हेरे के मिलाने व sogen रहा था नाने के लिए जाने का इसलिए मैं जब अधसी इसको पकड़े के ले गई और फिर मैं इसको नहीं लाके ले आई हूं और आज भी नो मेरे गड़े में बहुत जादा दर्द हो रहा है तो गाइस आई होप आपको मेरा यह व्लॉग जो हो पसंद आया होगा कोई भी तो प्लीज माफ कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना व्लॉग को लाइक करना शेयर करना कमेंट करना और प्लीज सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना चैनल को मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में तब तर क्लिए बाए बाइ बाइ